नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बहुती खास जानकरी देने वाले हैं दोस्तों हर व्यक्ति अपने जीवन में काम्याभी पाना चाहता है मान सम्मान पाना चाहता है धन दौलत एकत्रित करके अपने परिवार को शुक, समर्दी, पुशिया और एस्वर्य परदान करना चाहता है लेकिन दोस्तों अधितर लोग बहुत मेहनत करते हैं बहुत मेहनत करने के बाद भी ये सब्सक्राप्त नहीं कर पाते हैं इसलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक छोटा सा ऐसा उपाय बताएंगे जिसे अगर आपने कर लिया तो ये सभी चीजे धन, सम्मान, सुक्सम्रदी, प्रतिष्ठा, आधि सब को सहज रूप सही आपको मिल जाएगा सुर्य देव को जल चड़ाने वाले लोटे में डाल देए एक छोटी सी चीज मिलेगा धन, मान सम्मान, नौकरी, व्यापार में उन्नती, पित्र का सहयोग और रोगों से भी मुक्ति सुर्य देव को जल चड़ा दिया, तो समझ लीजिए कि ये सभी चीजे आपकी जोली में खुदिया कर जाएगा आपको फिर जीवन में कभी भी किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों बैसे तो सुर्य देव को प्रते दिन ही जल चड़ाना चाहिए, लेकिन अगर आप प्रते दिन सुर्य देव को चोल लोटे से जल नहीं चड़ा सकते हैं, तो आप रभीवार रभीवार के दिन ही आप लोटें से सुर्य देव को जल चड़ाया करें दोस्तो सुरदेव की दो संताने हैं एक यम्राज और एक शनी देव ऐसा कहा जाता है कि जिन किसी व्यक्ति के उपर भी सुरदेव की करपा हो जाती है उन सभी को धन्मान संबान के साथ साथ इन दोनों का भी आशिरवाद मिल जाता है क्योंकि उनके पिता का आशिरवाद होन या फिर मिर्ति उसका पीछा करेगी दोस्तों अगर आपने सूरदेव को जल दिया तो आपको यम देवतार से भी कोई खत्रा नहीं और साथ ही साथ सनी देव का भी आपको पूर्ण जहीओं को मिलता है इसलिए दोस्तों आपको हमारे दुवारा बताएगे दोस्तों अगर आपको वीडियो अची लगे तो अब से लाइक करें और जानते हैं इस हुपाय के वारे में की आपको ये क्या चीज है जो लोड़े से करनी है दोस्तों विदी विदान्स से करना ही बहुत जरूरी होता है क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई भी उपाए विधी विदान से करते हैं तबी आपको उसका पून फल मिलता है अगर बिना विधी के कोई भी किया गया उपाए आपको कभी भी फल नहीं देता है और कभी-कभी अगर विदी खराब हो जाए तो आपको उसका उल्टा प्रवाब भी देखने को मिल सकता है इसलिए दोस्तों कमेंट बोक्स में जय बजरेपली लिखें और वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि सभी लोगों का बला हो सकते लिख्वेद के अनुसार सूरदेव में पापों से मुक्ती दिलाने रोगों का नाश करने आयू और सुक में वर्दी करने वा गरीबी दूर करने की अपार सकती है इसलिए जो भी जातक नित्य सूरदेव को जल चड़ाता है या रविवार के दिन सूरदेव को जल चड़ाता है उसको यह सभी सहजी मिल जाता है उसे कभी भी गरीबी का सामना नहीं करना पड़ता है दोस्तों इस उपाय को करने के लिए आप एक तांबे का ही लोटा ले जिया दोस्तों सुरत देव को हमेशा तांबे के लोटे से ही जल चड़ाना चाहिए एक तांबे का लोटा लेकर के उसमें जल भर ले, जल भरने के बाद उसमें थोड़ा सा गंगा जल भी डाल ले, यह बहुती अनिवार है दोस्तों, अगर आपके बास गंगा जल ना हो, तो आप बाजार से खंडितर जरूर लेकर आए, इसमें चाहिए आप थोड़ा सा ही डा आप डाले, आप दोस्तों बिलकुल विशेश चीज़, दो कुष्प जो की लाल रंके हो, आप उन्हें इस जल में अवश्य डाल दे, यह सभी शामगरी लोटे में डाल देने के बाद, आप सूर्य देव को, ओ, सूर्य आयनम, इस मंतर का जाब करते हुए, सूर्य देव को अर्ग दे, दोस्तों जब तक इस मंतर का जाब करते रहें, जब तक की पूरी जल आप उनको अर्ग न दे दे, दोस्तों एक पतली धारा बांध करके, धीरे धीरे सूर्य देव को जल का अर्ग दे, दोस्तों अगर किसी कारण से आकास में बादल चाय हुए है, या फिर पूदिशा की और मुक करके ही जल दे, सूर्य देव को जल देने के लिए लोटे को अपने सिर से उपर की ओर कर ले, उसके बाद जल अगवित करें, और जो धारा लोटे में से गिरेगी, उसमें से होते हुए सूर्य देव के दर्शन करें, जब सारा जल जमीन पर गिर आपको पूरा फल प्राफ होता है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में के वर इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होगी, एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिद्धे में जासे धन्यवाद, कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, जै बजरन बली